इस नवंबर को इंडियन ओर्गेन डोनेशन डे है ये निया चैप्टर उभर के आया है पिछले तीन तशकों में इसकी इंपोर्टेंस महसूस की गई पहले हम सुनते थे आम तोर पर की वाइटल ओर्गेन फेलियर की वज़ा से जैसे लिवर फेल हो गया, किर्दी फेल हो गयी, हाट फेल हो गया, पैंक्रियाज खराब हो गया ऐसे बहुत सारी चीज़ें या लंग्स काम नहीं कर रहे हैं कोविट में जैसे हमने देखा कि लंग्स लोगों के काम ही नहीं करने लगे अक्सिजन दे ही नहीं पा रहे थे, लटको अक्सिजिनेट करने की क्षमता खतम हो गई तो अब क्यों जैसे हमारी मेडिकल साइस ने तरफ की की, और गेन डोनेशन्स का और ट्रास्प्लांटेशन्स का एक निया चैप्टर साथ में जूड गया और जब देखा गया कि सक्सेस रेट इतना अच्छा है और ट्रास्प्लांट के बाद जिन्दगी मिल जाती है और बहुत अच्छी हमारी जिन्दगी मतलब बोनस लाइफ 25-30 साल तक या बहुत जादा भी कई और गेन ट्रास्प्लांटेशन्स के बाद जी सकते हैं तो इससे हमारी होसला अफजाई हूँ अब महसूस किया जा रहा है कि हर किड्ली फेलियर में हर लिवर फेलियर में हर हाट फेलियर में या लंग फेलियर में पैंक्रियास गाम नहीं कर रहा है इंटेस्टाइन्स नहीं कर रही या हम देखते हैं आंखें भी जैसे आई ट्र और नियार्ज, तो ऐसे हार्ट वेल्ड, ब्लड वैसल, तो ये समझा गया कि जब ये सारी ट्रांस्प्लांटेशन की सुविधा उपलब्ध है और इतनी जिंदगियां बचाई जा सकती है, तो मोका आ चुका है कि जागरूपता की जाए, ये जो लक्ष है इस मन्थ लॉंग जान लिदी साजीजाी जाए, चैसर सॉटो के बैनर के अंडर जैसे सॉलिड ओर्गिन और टिश्यू ट्रांस्प्लांट or गिनाइज़ेशन है हमारे यूटी ऑप जमों किशमीर के हमारे जमों मेडिकन कॉलेज में ये तो पर फिठीजनल और टिश्यू ट्रांस्प्लांट organization की और national organ tissue transplant organization की coordination में बहुत बढ़ चड़ कर आगे बढ़ कर ये काम कर रहे हैं